Namaskar Dosto, चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों, इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं डिफरेंट डिफरेंट रीजनल सेंटर से 22 या 23 लगभग अपडेट्स हैं जो कि अलग अलग रीजनल सेंटर से आप सभी के लिए हैं। मे भी आपके भी कंसर्न रीजनल सेंटर से हो सकते हैं। तो वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट देख लीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, क्योंकि इस समय जो अपडेट्स आ रही हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ताकि उनके तक ये अपडेट्स पहुंच सके और अपना जो भी एक्टिविटी अभी चल रही है रीजनल सेंटर पे उसको इन टाइम कंप्लीट कर लें। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट और वीडियोस IGNOU से रिलेटेड आपको हमारे चैनल पे मिलती रहती है। चलिए दोस्तों पहली अपडेट पे चलते हैं। पहली अपडेट पे आ, मैं बता दूं वो है टर्म एंड एग्जाम को लेके दोस्तों सातवीं आठवीं अपडेट आ चुकी है, तो आप अपना रिजल्ट चेक करते रहिए। बहुत सारे स्टूडेंट परेशान हैं कि हमने इतने तारीख को अपना एग्ज़ाम दिया है और हमारा रिजल्ट अभी तक नहीं आ, आया है। ये ऐसा आ, पिछले एग्ज़ाम से और, और इस एग्ज़ाम में ऐसा देखा गया है कि एग्ज़ाम ड्यूरेशन में ही लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है रिजल्ट का। इससे पहले ऐसा कभी नहीं होता था, 45 डेज आपको इंतजार करना ही पड़ता था लास्ट एग्जाम खत्म होने के बाद। तो थोड़ा सा और वेट कर लीजिए, जल्दी आपका भी रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, कोई उसमें पैनिक होने वाली बात नहीं है। बस अपडेट आते रहें तो अपना रिजल्ट जरूर चेक करते रहें। जो रिजल्ट आ जाते हैं वो ग्रेड कार्ड में मिनिमम सेवन डेज के बाद ही अपडेट हो जाते हैं। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट अपडेट है डिफरेंट डिफरेंट रीजनल सेंटर को लेकर। जैसे कि मैं पहले ही कहता रहता हूँ कि अपने रीजनल सेंटर को कंटिन्यूअसली चेक करते रहिए। बहुत ही सिंपल है, आप जो है आपके जो है लिंक मैं दे दूंगा इसका सभी रीजनल सेंटर का, और डायरेक्ट आप IGNOU की वेबसाइट से भी यहाँ रीजनल नेटवर्क में जाकर रीजनल सेंटर पे आप कर सकते हैं। वहाँ से लगातार अभी अपडेट आ रही हैं लगभग लगभग सभी रीजनल सेंटर से, तो उसको देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो पहली अपडेट मैं बता दूं एक है कि ओपन सेशन अभी होने वाला है एडमिशन को लेके, इस महीने ही चलेगा पूरा वो, और टाइमिंग रहेगी 12 से 1 के बीच, और पहला सेशन जो है आ, कल से स्टार्ट हो जाएगा। तो जो भी एडमिशन से रिलेटेड क्वेरीज होंगी, जो भी वहाँ पे होगा रीजनल सर्विसेज डिवीज़न के थ्रू हो रहे हैं, तो आप देख ज़रूर इसको देखिएगा, नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये अपडेट था एक, कल से स्टार्ट हो जाएगा, ज़रूर देखिएगा, इस महीने में पूरे महीने चलने वाला है, जो है ट्यूसडे और फ्राइडे को रहेगा ये, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। सॉरी इसी से रिलेटेड मैं और एक बता दूं, जो ज्ञान दर्शन का लिंक है वो अब मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यहाँ से आप ऑनलाइन देख सकते हो इस प्रोग्राम को, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है दोस्तों आपके वाराणसी रीजनल सेंटर से है। उन्होंने भी लिस्ट ऑफ एग्जामिनी डेट, ये किसके लिए है, BCA, PGDC, MCA, CBC, CBS जो भी ये सीआईटी प्रोग्राम के स्टूडेंट है उनके लिए लिस्ट जारी कर दिया है। लिस्ट ऑफ एग्जामिनी और गाइडलाइन पूरा यहाँ पे जारी कर दिया गया है, इसको डाउनलोड करके पढ़िए और देखिए। और जैसा कि मैं कहता हूँ कि रीजनल सेंटर पर भी लगातार अपडेट आ रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों आरसी विशाखापत्तनम से उन्होंने बीएलआई जो है बीएलआईएस प्रोग्राम का बीएलआई 227 के लिए लिस्ट जारी किया है। अभी चल रहा है कंटिन्यूसली, सॉरी चल नहीं रहा है, 14 से स्टार्ट हो जाएगा, डेढ़ से दो। तो ये लिस्ट आ चुकी है, यहाँ से आप डाउनलोड करिए, गूगल मीट के थ्रू ये कंडक्ट कराया जाएगा। यहाँ पे लिंक दे दिया गया है, क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं वो चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आरसी विशाखापट्टनम। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों आरसी श्रीनगर की तरफ से, उन्होंने भी ये टर्म एंड एग्जाम का जो है एमसीए, बीसीए और PGDCA, CIT and CBS programme के लिए एक वाइवा का शेड्यूल जारी किया है, उसको भी आप देख लीजिएगा, श्रीनगर के स्टूडेंट, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है रायपुर रीजनल सेंटर से। रायपुर रीजनल सेंटर ने आज ही गाइडलाइन निकाला है बीएससी प्रैक्टिकल के लिए, तो ये जरूर आप देख लीजिएगा। उससे पहले भी शेड्यूल जारी किया गया था, ठीक है, आज फिर से निकाला गया है guideline for BSc practical exam 2021, तो आप इसको जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। रायपुर रीजनल सेंटर से अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों रांची रीजनल सेंटर से। रांची रीजनल सेंटर ने भी जो है शेड्यूल निकाला है MCA, BCA, MCA BCA के लगभग लगभग जितने भी रीजनल सेंटर हैं लगभग निकाल दिए हैं। और इसके साथ 8 मार्च को भी बीएलआई के लिए आया है, 6 मार्च को भी निकाला था उन्होंने MEDU, PG डेमा जो है और PGDET, PGDPPD, तो ये सारा लिस्ट यहाँ पे अवेलेबल है, आप जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है पणजी रीजनल सेंटर से। पणजी ने BLI 227 के लिए 10 तारीख को ही नोटिफिकेशन निकाला था। उसके पहले जो है काउंसलिंग का शेड्यूल आया था जुलाई के लिए जो है MEDU के लिए, तो ऐसे लगातार अपडेट्स आ रहे हैं। काउंसलिंग का शेड्यूल यहाँ से देख सकते हैं आप, ठीक है, यहाँ पे भी लिस्ट मिल जाएगी। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है पटना रीजनल सेंटर से। पटना रीजनल सेंटर ने CIT, BCA, MCA के लिए भी जो है शेड्यूल ऑनलाइन प्रैक्टिकल का जारी कर दिया है। तो ये 6 तारीख को भी आया था जो है बीएससी लैब्स के लिए, और टेंटेटिव वाइवा BCMCA के लिए पहले जारी किया था, अब शायद फाइनल है ये, इसको देख लीजिएगा यहाँ से लिस्ट डाउनलोड करके, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों नोएडा रीजनल सेंटर से आज ही अपडेट किया गया है इसको, ठीक है। उसने उन्होंने पूरा लिस्ट जारी कर दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये लिस्ट, और ये कौन कौन से एग्जाम सेंटर होने वाले हैं एग्जाम सेंटर भी पूरा दे दिया है, और स्टूडेंट्स की लिस्ट भी लगा दी गई है। अगर स्टूडेंट इस लिस्ट में नहीं है तो आरसी नोएडा को वो ईमेल करेगा, जैसा कि 10 पॉइंट में उन्होंने बताया है। तो आप देख लीजिए, और एलिजिबिलिटी है, सब कुछ लिख रखा है, और सभी स्टूडेंट्स की लिस्ट भी जारी कर दिया है पूरा यहाँ पे। अगर आप इस लिस्ट में नहीं है तो आरसी नोएडा को 17 मार्च तक आपको ईमेल करके वहाँ पे अपना नाम इनरोल करना है, लेटेस्ट बाय 17 मार्च, क्योंकि 22 मार्च से शुरू हो जाएगा प्रैक्टिकल बीएससी के लिए। ध्यान से आप देख लीजिएगा RC Noida. Next update, next update पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है आरसी मुंबई से। आरसी मुंबई ने MEDU, PG डेमा इन सब के लिए 15 मार्च तक का जो है 15 मार्च और 17 मार्च का शेड्यूल जारी किया है, ठीक है, ये भी आप देख लीजिएगा। उसके बाद फिर 13 मार्च में BCA MCA का वाइवा वगैरह है, फेस टू फेस मोड में देख लीजिएगा, 13 मार्च को है, ठीक है। और नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों आपका आरसी कोलकाता से आज ही अपडेट किया गया है date for MCA BCA term end exam के लिए, जैसा कि प्रैक्टिकल का शेड्यूल है ये भी देख लीजिएगा आप। उसके पहले पाँच मार्च को जारी किया गया था साइकोलॉजी के लिए। तो लगातार अपडेट्स आ रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों आरसी मुंबई सॉरी मदुरई की तरफ से उन्होंने प्रैक्टिकल लैब जारी किया है B C M C P G D C C I T programs के लिए, ठीक है। उसके बाद उसके पहले चार मार्च को उन्होंने पी एस सी प्रैक्टिकल्स के लिए किया था, तो ये भी आप डाउनलोड करके देख लीजिएगा आरसी मदुरई के जो भी स्टूडेंट है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों आपका ओपन सेशन को लेके ही है, आ, ये है रीजनल सेंटर जोरहाट की तरफ से। उसके पहले उसके बाद फिर बीएससी प्रैक्टिकल का B L I two two four और two two seven two two nine का उन्होंने शेड्यूल जारी कर दिया है, आज ही जारी किया है ग्यारह मार्च को। दो अपडेट्स हैं आरसी जोरहाट की तरफ से, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों जोरहाट की तरफ से ही है, बीसीएमसी का जो प्रैक्टिकल्स है उसके जो है गूगल मीट का पूरा लिंक यहाँ पे जारी कर दिया उन्होंने, गूगल मीट के थ्रू होगा और डेट के साथ टाइमिंग के साथ पंद्रह मार्च से स्टार्ट हो जाएगा। ध्यान से मिस मत करिएगा, जरूर से इसको अटेंड करिएगा, ठीक है। आरसी जोरहाट। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है आरसी दिल्ली टू की तरफ से, उन्होंने एडमिशन सेशन का वही जो अभी पहले बताया उसका लिंक यहाँ पे जारी किया। उससे पहले उन्होंने बीएससी स्टूडेंट्स के लर्नर की पूरी लिस्ट जारी की है, कौन कौन से अटेंड कर रहे हैं लर्नर्स हैं। अगर उसमें नहीं है तो जल्द से जल्द आरसी दिल्ली टू पे रिपोर्ट करेंगे और अपना नाम इनरोल करवाएंगे उसमें, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है लास्ट जो है last date for submission PG D C F T और एमएससी सीएफटी के लगभग काफ़ी रीजनल सेंटर पे ये नई अपडेट अपडेट की गई है। पीजी सीएफटी और एमएससी सीएफटी के लिए जो लेट लेटेस्ट जिन्होंने एडमिशन लिया है, जो कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक एडमिशन चला था, तो उनके लिए जो है Assignment सबमिशन की लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट जो है मार्च तक कर दी गई है, क्योंकि उसमें मेंशन रहता है फिफ्टींथ मार्च तक, तो उसको बढ़ा दिया गया है। मे बी फाइनल अभी एक और डेट आएगी Assignment सबमिशन की, उसकी डेट एक्सटेंड हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है जो जोधपुर रीजनल सेंटर से B L I two two seven और और काफ़ी सारे अपडेट्स हैं इसमें M C A B C A के क्रेडिट ट्रांसफर को लेके हैं, तीन चार अपडेट आई हैं, इसको आप ध्यान से देख लीजिएगा। शेड्यूल भी है इससे B L I two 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 nine का, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट अपडेट है दोस्तों बीजापुर रीजनल सेंटर से B L I two two seven की अपडेट आई है, आज ही अपडेट किया गया है इसको, इसको आप ध्यान से जरूर देख लीजिएगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चौदह मार्च से शायद स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों इसी को जो पीजी सीएफटी को लेके ये भी चंडीगढ़ रीजनल सेंटर पे अपडेट किया गया है। ये नोटिफिकेशन देख लीजिएगा, आज के डेट में ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है क्योंकि फिफ्टीन मार्च रहता है उसमें। उन्होंने
नेक्स्ट अपडेट चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है आपके आरसी चेन्नई को लेके है। आरसी चेन्नई पे भी PG CFT and MSc CFT के Assignment को लेके नोटिफिकेशन निकाला गया। सेम नोटिफिकेशन जो इसके पहले अभी मैंने बताया है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है आरसी दरभंगा पे है। RC M C A B C A C I T C B S के प्रोग्राम के लिए एक शेड्यूल जारी किया है। ये शेड्यूल ये है, इसमें सभी स्टूडेंट का इनरोलमेंट नंबर के साथ लगभग पंद्रह पेज का ये शेड्यूल जारी किया गया है, तो इसमें आप देख लीजिएगा।
आप अगर नहीं है इसमें Practical Schedule आप तो अपने रीजनल सेंटर पे रिपोर्ट करिए, क्योंकि 15 मार्च से स्टार्ट हो जाएगा ये, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट भी, भी हैं इसमें रीजनल सेंटर में इस प्रोग्राम्स पे। तो नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है दोस्तों आपका आरसी भोपाल रीजनल सेंटर से, जिसमें बी एल आई एस के स्टूडेंट हैं, B L I two two seven के Practical का शेड्यूल, वाइवा का शेड्यूल जारी किया गया है और उसके पहले जो है बी एस सी Practical का भी शेड्यूल जारी कर दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट अपडेट जो है आपके जो है आरसी भुवनेश्वर पे है, वो भी जो शेड्यूल जारी किया गया है वो वाइबा और का शेड्यूल है, जो ये पीडीएफ मैं आप डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है। ये है M C A, M S C D F S M और आपके जो है एम सी ए, सभी ऐसे जो भी प्रोग्राम्स में Practical हैं वो सारा लिस्ट यहाँ पे एम ए डी यू सब वाइबा और जो है प्रैक्टिकल्स का शेड्यूल जारी कर दिया है। तो जो भी भुवनेश्वर रीजनल सेंटर के हैं इसमें आप देख लीजिए, अगर आपका लिस्ट में नाम नहीं तो अपने रीजनल सेंटर को जल्द से जल्द रिपोर्ट कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट पर चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है आरसी बेंगलोर से है। आरसी बेंगलोर ने पहले ही जो है आपका Assignment सबमिशन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, तो आप अपना Assignment सबमिट करा सकते हैं। यहाँ पे उन्होंने पूरा शेड्यूल बताया कैसे कैसे करना है, कहाँ पे कहाँ पे कर सकते हैं, पूरा इसमें ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, तो आप वहाँ पे देख सकते हैं। तो ये सारी अपडेट्स थी दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट थी जो आपको बताना था, और काफ़ी लगातार अपडेट्स आ रहे हैं, कई दिनों से आ रहे हैं। मैं इस पर एक वीडियो बनाने वाला था, बहरहाल नहीं बनाया, लेकिन अभी जो है सभी अपडेट्स लगभग कवर कर लिए। सभी रीजनल सेंटर पे आप जो भी जिस भी रीजनल सेंटर से बिलोंग कर रहे हैं, प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे अपने रीजनल सेंटर को ज़रूर देखिए। मे बी अभी आज तक या कल तक सुबह तक फिर से कोई अपडेट आ जाए, कोई नई अपडेट आ जाए तो ज़रूर देखिएगा इसको, क्योंकि असाइनमेंट्स के भी सबमिशन के अपडेट्स जल्दी आने वाले हैं। तो रीजनल सेंटर वाइज भी आ सकते हैं और कंबाइन एक नोटिफिकेशन भी आ सकता है IGNOU की होम वेबसाइट पे। अपने कंसर्न रीजनल सेंटर की वेबसाइट को बराबर देखते रहिए, कोई भी अपडेट कभी भी, भी प्रेजेंट टाइम में आ सकती है। ये सारी अपडेट्स थी, तो बस ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट थी। अगर कोई और अपडेट आएगी तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।